नमस्कार, मैं हूं अमित और आप देख रहे हो मेरा YouTube channel dreamct tutor. तो dreamct tutor में आपका स्वागत है। तो आज की जो हमारी टॉपिक है वो है after effects में ट्रिम पाथ। तो ट्रिम पाथ बहुत यूज़फुल है एंड then उससे भी बहुत कुछ आप बना सकते हो। तो हम लोग देखते हैं कि ट्रिम पाथ को किस तरह से हम लोग यूज़ में लेते हैं after effects में। ओके, तो अभी जो मैं दिखाने वाला हूँ वो दिखाने वाला हूँ कि आप ट्रिम पाथ को किस तरह से यूज़ में लेते हैं अपने टेक्स्ट एनिमेशन में। तो पहले तो आपको यहाँ पे टेक्स्ट ले लेने हैं एंड then यहाँ पे आप लिख दो लाइक कि, तो मैं यहाँ पे फर्स्ट एक वाइट कलर ले लेता हूँ ऐसा एंड then यहाँ पे लिख देता हूँ। ओके, तो मैंने कुछ इस तरह से अपने टेक्स्ट लिख लिए हैं। यहाँ पे कुछ ऐसा है, my welcome to my YouTube channel dreamct tutor. तो मैंने कुछ इस तरह से टेक्स्ट लिख दिया है। सिटी को मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे मैं हंड्रेड ले लेता हूँ, थोड़े से बड़े साइज़ ले लेता हूँ, I mean ninety भी ठीक है, तो मैं नाइन्टी तक ले लेता हूँ। तो यहाँ पे मैं लिख दिया dreamct tutor. Okay, तो कुछ इस तरह से मैंने रख दिया है, यहाँ पे लिख लिया है। अभी आपको करना क्या है, जब भी आप क्रॉप पाथ ले रहे हो तो आपको एक चीज़ याद रखना है कि आपको जब भी काम करने हैं वो टेक्स्ट के स्ट्रोक में काम करना है। तो आपको करना क्या है, यहाँ पे मैं सबसे फर्स्ट क्या करूँगा, मैं टेक्स्ट के ऊपर राइट क्लिक करूँगा एंड then यहाँ पे जाकर मैं कर लेता हूँ इसे क्रिएट शेप फ्रॉम टेक्स्ट। अब ये करने का मतलब ये हो गया कि आपके जो टेक्स्ट हैं वो एक पाथ में कन्वर्ट हो गए हैं, इन the sense shape में कन्वर्ट हो गए हैं। तो आप जब भी इसको सिलेक्ट करोगे इसका मतलब ये है कि आप यहाँ से भी आप इसको हैंडल कर सकते हो। तो मुझे क्या चाहिए कि जब मैंने कुछ इस तरह से ले लिया है, लिख लिया है कुछ भी चीज़ जो आपको चाहिए, तो उसके बाद आप फिल को यहाँ पे बिल्कुल भी ना लें, आप फिल को पूरे का पूरा नन कर दें कुछ इस तरह से। And then even though text भी आप ये नन रहेंगे, मीन्स आपको ना फिल चाहिए ना स्ट्रोक आपको लेने हैं, तो आपको कुछ भी नहीं लेना है, आपको सिंपल सा सिर्फ टेक्स्ट को दोनों में नन कर देना है जब आप इसको कन्वर्ट कर देते हो शेप में। ओके, उसके बाद आपको करना क्या है, आप सीधा यहाँ पे चले जाओ एंड then यहाँ पे ऐड होएगा। देखो यार, ऐड का मतलब यही होता है कि आप एक्स्ट्रा कोई भी प्रॉपर्टीज़ अगर आप ऐड करना चाहते हो तो आप ऐड के थ्रू ले सकते हो। Because of कि अगर मैं यहाँ से स्ट्रोक लेता तो बहुत सारे ऐसे प्रॉपर्टीज़ थे जो आपको वहाँ पे अवेलेबल नहीं होते हैं, तो इसके लिए हम लोग ऐड करके यहाँ पे स्ट्रोक को ले लेते हैं। तो मैंने क्या किया, जैसे ही इसको मैंने स्ट्रोक में कन्वर्ट किया, आप देख सकते हो कि आपके यहाँ पे बहुत सारे टेक्स्ट यहाँ पे आ चुके हैं कुछ इस तरह से। ओके, तो सारे टेक्स्ट मेरे यहाँ पे कुछ इस तरह से आ चुके हैं। तो आप कंटेंट के अंदर में सारे टेक्स्ट आपको दिख रहे होंगे जो मुझे यहाँ पे मिले हैं।
ओके, उसके बाद आप स्ट्रोक में आ जाओ। आप देख सकते हो कि स्ट्रोक में भी आपके यहाँ पे सारे कुछ आ गए हैं, जैसे भी आपको चाहिए होंगे, जो जो भी चीज़ें यहाँ पे आपको चाहिए सारे अवेलेबल है यहाँ पे। बट मुझे क्या करना है, जब ये काम हो जाए आपके, जब आपने यहाँ पे सारे को कन, आ, इस तरह से ले लिया है, कन्वर्ट कर लिया हो, तो आपको एक काम और करने है, वो है कि आप ऐड में जाकर यहाँ पे आपको ले लेना है ट्रिम पाथ। ओके, तो सिंपल सा ट्रिम पाथ को आप ले लो। तो ट्रिम पाथ आप जैसे यहाँ पे लेते हो तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे जो ट्रिम पाथ है इसमें कुछ प्रॉपर्टीज़ आपको देखने के लिए मिलेंगे। ओके, अब ये है क्या, देखो आप अगर मान लो यहाँ पे स्टार्ट कर रहे हो या एंड कर रहे हो तो आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, पाथ को कम्प्लीटली आप ज़ीरो ज़ीरो में ला सकते हो। सी अगर मैं डीसेलेक्ट करूँ तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे मेरा जो है, जो भी मैंने टेक्स्ट लिखे हुए हैं वो कम्प्लीटली आप बोलने का मतलब है कि आप यहाँ से ज़ीरो ज़ीरो में ले सकते हो, मीन्स कुछ भी अभी आपको लेना नहीं है यहाँ पे स्टार्ट में। उसके बाद आपको एक काम ज़रूर कर लेना है कि आप स्टार्ट या एंड कुछ भी ले लो, मुझे एंड को लेकिन काम में लेना है, तो मैं क्या करूँगा, सबसे फर्स्ट आपको ये जो स्लाइडर है वो front I mean first frame पे आप लेके आ जाओ कुछ इस तरह से, एंड then यहाँ पे आप ले लेना स्टार्ट, because आप जैसे स्टार्ट करोगे आप पूरे का पूरा इसको हंड्रेड परसेंट में ला सकते हो कुछ ऐसे। ओके, तो मैं क्या करूँगा, स्टार्ट में मेरे को कुछ दिख नहीं रहा है, मुझे कुछ भी नहीं दिख रहे हैं स्टार्ट में, तो स्टार्ट वाले जो ट्रिम पाथ है उसको क्लिक कर दो आप कुछ ऐसे, एंड then चले जाओ टू या फोर सेकेंड्स में चले जाओ, एंड then start को अप कर दो हंड्रेड। ओके, तो आप देख सकते हो कि जैसे ही आपने यहाँ पे हंड्रेड किया, आपके टेक्स्ट कुछ इस तरह से बनता हुआ सा दिख रहा है। फाइन, कुछ ऐसे आप बना सकते हो एनिमेशन। तो ट्रिम पाथ के थ्रू आप क्या कर सकते हो, कुछ इस तरह के आप एनिमेशन क्रिएट कर सकते हो यहाँ पे। तो ये मेरा पूरे का पूरा टेक्स्ट बनता हुआ सा हो गया ट्रिम पाथ के थ्रू में, लेकिन अभी भी मुझे बहुत काम करने हैं इसमें। तो सबसे फर्स्ट आपको करना क्या है, ये होने के बाद आप चले जाओ, एक काम करता हूँ जो जनरली कलर पे आपको जाने हैं, आप ऑल्ट प्रेस करके इस कलर के ऊपर आप क्लिक कर दो, राइट। तो आपको यहाँ पे एक्सप्रेशंस आ जाते हैं। एक्सप्रेशन मैं बाद में और भी डीपली एक्सप्लेन करूँगा। तो जब भी आप एक्सप्रेशन ले रहे हो, यहाँ पे एक चीज़ लिख दो, विगल आप लिख दो, सिंपल सा विगल आप यहाँ पे ले लेना। यहाँ पे विगल एक ऑप्शन आते हैं, आप ले लो। एंड then wiggle का स्पीड, आपके जो कलर चेंज होंगे because of कि ये वाइट कलर है, मैं चाहता हूँ थोड़े से कलर्स डिफरेंट डिफरेंट यहाँ पे आए, तो आप एक काम कर लेना, यहाँ पे विगल का जो कलर है वो मैं ले लेता हूँ लाइक थर्टी कॉमा थर्टी, तो इनके बीच में ही वो एनिमेट करेगा हमेशा। आप देख सकते हो कि जब मैं यहाँ पे स्टार्टिंग में जा रहा हूँ, अभी आप इसको प्ले करोगे जैसे ही, तो आपके जो कलर जो ब्लिंक हो रहे हैं वो कम्प्लीटली डिफरेंट डिफरेंट टाइप के कलर्स यहाँ पे आ रहे हैं। फाइन, तो इस तरह से आप चाहो तो पूरे का पूरा कलर आप चेंज कर सकते हो विगल के थ्रू। तो सिंपल वे में आप चाहो तो इस तरह के एनिमेशन आप बना सकते हो विगल के थ्रू। ओके, कुछ ऐसे। तो जैसा भी आपको चाहिए होगा वैसा आप यहाँ पे ले सकते हो। ओके, तो यहाँ पे आप सिंपल सा कुछ इस तरह से आप चाहो तो एनिमेशन बना सकते हो अपने ट्रिम पाथ के थ्रू। सी कुछ ऐसा। फाइन। तो अभी आप देख सकते हो कि यहाँ पे जैसे जैसे हम लोगों ने विगल यहाँ पे डाला था तो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे जो कलर है वो चेंज होने स्टार्ट हो गए हैं। ओके, तो ये रैंडम कलर यहाँ पे चलता रहता है एंड then आप कुछ इस तरह से अगर आपको कुछ बनाने हैं तो आप बना सकते हो अपने टेक्स्ट के ऊपर में। तो ये भी हमारा एक छोटा सा टॉपिक था जो टेक्स्ट के लिए, जो टेक्स्ट में हम लोग ट्रिम पाथ लेकर हम लोग एनिमेट कर सकते हैं अपने वीडियो को कुछ इस तरह से। फाइन। तो इस तरह से आप पूरे का पूरा कुछ भी बना सकते हो, अपने ग्रीटिंग्स बना सकते हो, किसी को विश कर रहे हो तो आप बना सकते हो, तो कुछ भी इस तरह से बना सकते हो आप ट्रिम पाथ के थ्रू में। तो आज की जो टॉपिक थी वो थी टेक्स्ट में किस तरह से आप ट्रिम पाथ यूज़ में ले सकते हो। I hope कि आज की क्लास आपको अच्छी लगी है। अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड then अपना प्यार इसी तरह से बरकरार रखें। तो मिलते हैं हम लोग after effects के न्यू वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, टेक केयर।